फिर सेवेंथ क्वेश्चन में sine seven theta minus five theta cos, वो भी बहुत ईजी है, सीधा सीधा फॉर्मूला है, sine seven theta minus sine five theta upon cos seven theta plus cos five theta. I hope yes. और प्रूव करना है इसको टेन थीटा के बराबर, तो अपने आप कट पिट के आ जाना चाहिए। Sine C minus sine D का फॉर्मूला, टू साइन बीच में माइनस है तो डिफरेंस बाई टू, तो सेवन में से फाइव गया टू बाई टू कितना हो जाएगा वन, तो केवल थीटा बचा। कॉस के अंदर सम बाई टू, तो सेवन प्लस फाइव कितना हो गया ट्वेल्व बाई टू मतलब six theta, whole divided by twice of. अगर ये दोनों कॉस कॉस है बीच में प्लस है तो यहाँ पे भी कॉस कॉस के टर्म आएंगे, cos sum by two cos difference by two, cos sum by two मतलब वही six theta, cos difference by two मतलब theta, two two cancel, cos six theta cancel, तो sine theta upon cos theta कितना हो गया tan theta, which is your right hand side. तो अगेन हेंस प्रूव्ड। ठीक है, बहुत सिंपल सिंपल सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर एट्थ में क्या लिखा है, tan three A tan two A, okay ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट में क्या लिखा है, prove that tan three A to prove, मतलब ये तो सोल्यूशन एट हो गया। टू प्रूव मतलब प्रूव क्या करना है हमें, ये tan three A tan two A tan A is equals to tan three A minus tan two A minus tan A, ये प्रूव करना है। ठीक है, तो इसमें प्रूव करने के लिए नोटिस करने लायक चीज़ क्या है कि दो एंगल का समेशन तीसरा एंगल है। अगर हमने ये नोटिस किया, ठीक है, तो फिर हमने अपनी तरफ से इसको तो छोड़ दिया और अपनी तरफ से नया शुरू किया ऐसे करके tan three A which is nothing but tan two A plus A, ये लिखा है ना ए और टू ए का समेशन थ्री ए, तो हमने ऐसे लिख लिया tan three A which is nothing but tan two A plus A. अब इस पर टेन ए प्लस बी वाला फॉर्म लगा दिया तो आ जाएगा tan A plus tan B upon one minus tan A into tan B. या बस अब इसको इधर ले गए तो टेन थ्री ए दोनों से मल्टीप्लाई होगा, वन से भी और इससे भी, तो वन से मल्टीप्लाई हुआ तब तो ये आ गया टेन थ्री ए माइनस, जब इससे मल्टीप्लाई हुआ तो tan A tan two A और ये मल्टीप्लाई हो गया टेन थ्री ए, तो आ गया tan three A tan two A Tan A which is equals to tan two A plus tan A. ठीक है, बस हो गया प्रूव। इस टर्म को उधर ले जाओ, इन दोनों को उधर ले जाओ, और जो राइट हैंड साइड है उसको वापस लेफ्ट हैंड साइड पर लाके लिख दिया, तो tan three A tan two A tan A is equals to tan three A minus tan two A minus tan A. यही प्रूव करना था, ये ठीक। तो बस हो गया प्रूव, तो हैंस प्रूव। अच्छा, वैसे ये रिजल्ट की तरह भी याद रख सकते हो कि क्योंकि ये भी कुछ कुछ जगह आएगा आगे मैथमेटिक्स में, केवल ट्रिग्नोमेट्री में नहीं, इंटीग्रेशन वगैरह में भी इस तरह की चीज़ें यूज़ होगा। मतलब इसको याद रखने का तरीका ये है कि if we are having say tan A plus B into tan A into tan B, तो this will be equals to, मतलब तीन टेन का प्रोडक्ट लिखा हुआ है और उसमें खासियत क्या है कि एक टेन के अंदर जो एंगल है वो बाकी दो एंगलों का समेशन है। तो अगर ऐसे तीन का प्रोडक्ट लिखा हुआ है तो उसको सम में कन्वर्ट कर सकते हैं। सम में मतलब समेशन फॉर्म में, प्लस प्लस की बात नहीं कर रहे। जैसे ये तो प्रोडक्ट फॉर्म लिखा है, right hand side summation form लिखा हुआ है, तो समेशन फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं। बस जो सम वाला एंगल है वो तो पहले आ जाएगा टेन ए प्लस बी और बाकी दोनों माइनस के साथ आ जाएगा, तो minus tan A minus tan B. ठीक है, ये कहाँ से आ जाएगा, टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला कंसीडर करो और जैसे अभी ऊपर किया कि टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला राइट हैंड साइड पे ओपन कर दिया, उसका डिनोमिनेटर लेफ्ट हैंड साइड पे ले आया, या आ जाएगा, एक लाइन में आ जाएगा अपने आप। ठीक है, तो अगर तीन टेन का प्रोडक्ट लिखा हुआ है जिसमें क्या खासियत है कि एक का एंगल बाकी दो के एंगल का समेशन है, तो जिसका एंगल जिसमें समेशन आ रहा है वो टर्म पहला आ जाएगा प्लस के साथ, बाकी दोनों माइनस के साथ आ जाएगा। अच्छा, सिमेट्री से ही बोल सकते हो कि अगर ए प्लस बी ए और बी का समेशन है तो उसका मतलब क्या है कि ये ए और बी में सिमेट्रिक है, तो जैसा ए वैसा बी। तो मतलब अगर टेन ए नेगेटिव के साथ आया तो टेन बी भी नेगेटिव के साथ आना चाहिए, क्योंकि जैसा ए है वैसा बी है। तो ये कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कभी भी कि पता नहीं ए पहले था, ए प्लस बी माइनस के साथ था या या ठीक है, जैसा ए होगा वैसे बी होगा। तो अगर ए के साथ नेगेटिव आया तो बी के साथ नेगेटिव आएगा क्योंकि सिमेट्रिक है। तो इसको याद भी कर सकते हैं ऐसे इस रिजल्ट को। अगर ये रिजल्ट याद है तो यहीं से ये प्रूव हो जाएगा। ए की जगह टू ए रख दिया, बी की जगह ए रख दिया, तो ये A plus B three A हो जाएगा, ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये ए प्लस बी हो गया वापस। ये भी अक्सर आता रहता है इसलिए हमने बोल दिया। ठीक है, so this was eighth question. Ninth question is sine 75 minus sine 15 upon cos 75 plus cos 15, इसकी वैल्यू निकालनी है। होल रेस्ट बार कितना है, 8। तो नाइन्थ क्वेश्चन कितना है, sine 75 degree minus sine 15 degree divided by cos 75 degree plus cos 15 degree and this whole raise to power eight. इसकी वैल्यू निकालनी, कोई बात नहीं, फिर शुरू हो गए। Sine C minus sine D, तो two sine difference by two, क्योंकि बीच में माइनस तो साइन के अंदर डिफरेंस आएगा, तो इन दोनों का डिफरेंस कितना हो गया सिक्सटी बाई टू कितना हो गया थर्टी, इंटू कॉस में सम बाई टू, तो सेवेंटी फाइव प्लस फिफ्टीन नाइन्टी हो गया, तो सम नाइन्टी हो गया, तो सम बाई टू मतलब forty five, whole divided by नीचे दोनों कॉस कॉस और प्लस है, तो कॉस कॉस में तो आंसर जो आता है cos C plus cos D के फॉर्म में दोनों कॉस कॉस आता है, cos C minus cos D के फॉर्म में दोनों साइन साइन आता है, तो यहाँ दोनों कॉस कॉस आ जाएगा। तो एंगल तो वही है ना, 75 जैसे ऊपर है वैसे ही 15, तो सम यही आएगा, सॉरी सम बाई टू यही आएगा, डिफरेंस बाई टू यही आएगा, तो दोनों कॉस के टर्म आएगा, एक बार डिफरेंस बाई टू और एक बार सम बाई टू, कैसे भी लिखो, पहले सम लिखो चाहे पहले प्रोडक्ट है वो तो। तो ये ऐसे ही कैंसिल हो गया, दो दो कैंसिल कर दिया, साइन थर्टी कितना होता है हाफ, तो न्यूमरेटर में इसकी वजह से हाफ आ गया, और ये हो गया root three by two whole raise to power eight, तो इसमें टू टू भी कैंसिल हो गया, तो आ गया one by root three raise to power eight, तो रूट की वजह से one by three raise to power four आ जाएगा, which is nine square, so answer is one by eighty one. तो यही आंसर हो गया वन अपॉन एट्टी वन। ठीक है, तो this was ninth question. Tenth question क्या है, cos theta minus cos three theta, तो टेंथ क्वेश्चन क्या होगा, cos theta minus cos three theta sine eight theta, सीधा सीधा फॉर्मूला लगा दिया, इतना बोलने की जरूरत ही क्या है। Cos C minus cos D में अगर बीच में माइनस है दोनों साइन के टर्म आएंगे, two sine sum by two, तो three theta plus theta four theta by two, वो आ गया two theta into sine difference by two. Difference में बस ये है कि दूसरे में से पहले घटाते हैं, तो थ्री थीटा माइनस थीटा कितना हो गया two theta by two theta, तो ये आ गया। फिर sine C plus sine D का फॉर्मूला, तो इसमें दोनों आएगा, साइन भी आएगा कॉस भी आएगा, तो two sine sum by two, तो eight plus two ten by two five, and cos में डिफरेंस बाई टू, तो eight minus two six by two three, तो थ्री थीटा आ गया, होल डिवाइडेड बाई, फिर नीचे साइन का डिफरेंस है तो टू साइन, अब साइन के अंदर डिफरेंस बाई टू आएगा, तो five minus one four by two इतना हो गया, कॉस के अंदर सम आएगा तो five plus one six by two three ये आ गया। फिर ये दोनों कॉस कॉस का डिफरेंस है तो दोनों साइन साइन आ जाएगा, साइन साइन, ये ठीक है। सम बाई टू तो कैसे भी लिखो, तो four plus six ten by two कितना हो गया फाइव थीटा, डिफरेंस में बस दूसरे में से पहले घटाएंगे तो सिक्स माइनस फोर कितना हो गया टू बाई टू कितना हो गया वन, तो ये हो ये आ गया।
एक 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 एक, साइन फाइव थीटा ऐसे ही, साइन थीटा ऐसे कैंसिल हो गया, कॉस थीटा इन दोनों से कैंसिल हो गया, साइन टू थीटा ऐसे गया, सब कुछ ही कैंसिल हो गया, कुछ बचा ही नहीं। तो आंसर कितना हो गया? वन। बस आंसर निकालने के लिए बोला था तो आंसर हमारा वन आ गया, तो यही आंसर हो गया।